हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी का Note 9 Pro, जिसकी कीमत बढ़ जाने के बाद अभी आपको मिलता है ऑनलाइन चौदह हज़ार में, और दूसरी तरफ है Mi का A3 जो आपको मिल जाता है बारह हज़ार के आसपास। तो दोनों में पंद्रह सौ से दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं आपको कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले A3 के बारे में। दोस्तों इसके अंदर आपको सबसे पहली खूबी जो मिलती है वो मिलती है इसकी डिस्प्ले। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है जो कि एच डी प्लस है। इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा, full H D plus display नहीं दी गई, एच डी प्लस है। तो डिस्प्ले की फिर भी जो इसके अंदर आपको क्वालिटी मिलती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसी के साथ इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, जिसकी स्पीड ना बहुत ज़्यादा तेज़ है ना बहुत ज़्यादा स्लो, स्पीड आपको नॉर्मल मिलती है। तो पहली खूबी इसमें आपको छः इंच के आसपास एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, दूसरा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, तीसरी खूबी जो इसमें आपको मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। वाइट कलर में आप देख सकते हैं ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ग्लास लुक है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। और दोस्तों डिस्प्ले साइज छः इंच का होने की वजह से ये मोबाइल काफ़ी हैंडी भी है, एक हाथ से यूज़ करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये इस मोबाइल की वजह से सबसे अच्छी खूबी है। इसी के अलावा चौथी खूबी इसमें आपको मिलती है इसका कैमरा। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, अड़तालीस प्लस आठ प्लस दो। फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का, कैमरा इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेफ्ट साइड पर मिलती है सिम की ट्रे, जिसमें दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट तो मिलता है, लेकिन फास्ट चार्जर आपको मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। मोबाइल के साथ दस वाट का चार्जर है। बाकी राइट साइड पर मिलता है वॉल्यूम के बटन, उसी के ठीक नीचे पावर का बटन, ऊपर की तरफ I R blaster दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। बैटरी मिलती है इसमें आपको चार हज़ार तीस एम एच की, एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। और इसके अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज, रैम और स्टोरेज इसमें आपको नॉर्मल दी गई है। और प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव। अगर आप एक हैवी यूज़र भी हैं तो इस मोबाइल में आपको काफ़ी अच्छी ही परफॉर्मेंस मिलती है। इसी के साथ एक चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी है, इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड दिया गया है, तो एंड्रॉइड के इसमें आपको लेटेस्ट अपडेट्स काफ़ी ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। ये इस मोबाइल की काफ़ी अच्छी खूबी है। तो दोस्तों अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ें ये हैं, जैसे आपको कैमरा बहुत अच्छा चाहिए, आपको डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी चाहिए, आपके लिए डिज़ाइन बहुत ज़्यादा मैटर करता है, इसी के साथ मोबाइल आपको हैंडी चाहिए क्योंकि ज़्यादातर बड़े मोबाइल्स में एक हाथ से यूज़ करने में दिक्कत होती है, तो अगर आपके लिए ये चार चीज़ें सबसे ज़्यादा मैटर करती हैं तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अब Note 9 Pro की तरफ। तो देखते हैं अगर आप दो हज़ार और ज़्यादा खर्च करते हैं तो Note 9 Pro इस मोबाइल से और कितना अच्छा है। तो दोस्तों सबसे पहले जो इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है वो एमोलेड नहीं दी गई, इसमें आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले साइज़ तो ज़्यादा बड़ा है, जो कि पंच होल कैमरे के साथ आता है, बीच में ही कैमरा है डिस्प्ले के अंदर, लेकिन इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं दी गई, I P S full H D plus display मिलती है। एम आई के ए थ्री में एच डी प्लस है, लेकिन इसमें फुल एच डी प्लस है, लेकिन इसमें आपको एमोलेड नहीं मिलती, आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, जो कलर्स हैं, वो मुझे फिर भी Mi A3 के ज़्यादा अच्छे लगे। बाकी साइज़ के अंदर और डिस्प्ले के डिज़ाइन में तो यही मोबाइल ज़्यादा अच्छा है।
बाकी इसके अंदर भी आपको चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है और डिस्प्ले के अंदर आपको एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम दिए गए हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो बैटरी मिलती है वो मिलती है पाँच हज़ार बीस एम एच की। तो दोस्तों इसके साथ जो आपको बैटरी दी गई है वो इस मोबाइल की दूसरी खूबी है जो आपको एम आई के ए थ्री से ज़्यादा अच्छी मिलती है। बैटरी बैकअप इसका ज़्यादा अच्छा है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर भी दिया गया है अट्ठारह वाट का, अलग से खरीदने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा इसके अंदर भी आपको ग्लास लुक मिलता है। वाइट कलर के अंदर इसमें आपको कुछ सिल्वर कलर का इफेक्ट दिया गया है इस तरीके से। डिज़ाइन में वैसे दोस्तों पर्सनली मुझे एम आई का ए थ्री ही ज़्यादा अच्छा लगा इस मोबाइल से, क्योंकि उसमें आपको वाइट कलर बहुत ज़्यादा प्योर मिलता है और इसमें आपको रेनबो कलर्स के इफेक्ट भी दिए गए हैं। इससे ज़्यादा अच्छा लगता है डिज़ाइन में ए थ्री ही। इसके अलावा पीछे की तरफ इसमें आपको चार कैमरे मिल जाते हैं, जिसमें पहला अड़तालीस, दूसरा आठ, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का है। इसका फ्रंट कैमरा है सोलह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, फिर भी कम कीमत में एम आई का ए थ्री बहुत ज़्यादा अच्छा है कैमरे के अंदर। लेफ्ट साइड से आप देखते हैं इस मोबाइल को, इसमें भी सिम की ट्रे दी गई है और इसके अंदर भी आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है ए थ्री की तरह। फ़र्क इतना है आपको फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है अट्ठारह वाट का, ए थ्री के साथ दस वाट का मिलता है। इसी के साथ दोस्तों इसमें जो आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है वो डिस्प्ले के अंदर नहीं मिलता। राइट साइड पर जो ये पावर का बटन है इसके अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है। ऊपर की तरफ I R blaster मिल जाता है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में तो इसमें आपको दिया गया है Snapdragon seven twenty G processor. Processor इस मोबाइल का ज़्यादा अच्छा है ए थ्री से। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो इस मोबाइल में आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ प्रोसेसर ही है तो ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके अलावा इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड तो नहीं मिलता जो आपको ए थ्री में दिया गया है, तो एंड्रॉइड के लेटेस्ट अपडेट्स आपको ए थ्री में ही ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ हैं, कमियाँ इस मोबाइल के अंदर। बाकी एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में जो ज़्यादा बेटर बिल्ड क्वालिटी है वो भी ए थ्री की है। तो अगर इन दोनों मोबाइल्स में आपको Note 9 Pro ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो दोस्तों आप अगर आप इस मोबाइल को लेते हैं तो बिना कवर के तो बिल्कुल भी यूज़ मत करिएगा। इसके गिरने के बाद टूटने के चांसेस ज़्यादा हैं ए थ्री से। वैसे तो दोनों में ही ग्लास लुक है, गिरने के बाद टूटने के चांसेस दोनों में ही ज़्यादा हैं, लेकिन ज़्यादा बेटर बिल्ड क्वालिटी आपको ए थ्री में ही मिलती है। तो अगर आपको अच्छे डिज़ाइन के लिए, अच्छे कैमरे के लिए, अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी के लिए और हैंडी मोबाइल चाहिए तो, तो आप ए थ्री खरीद लीजिएगा। लेकिन अगर आपके लिए मोबाइल की बैटरी, डिस्प्ले साइज़ और मोबाइल का प्रोसेसर, ये तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। आपको डिस्प्ले साइज़ भी बड़ा चाहिए, प्रोसेसर भी ज़्यादा अच्छा चाहिए और बैटरी भी ज़्यादा अच्छी चाहिए जिसके साथ फास्ट चार्जर भी हो, तो आप Note 9 Pro ले सकते हैं। बाकी दोस्तों मुझे इन दोनों मोबाइल्स में ए थ्री ज़्यादा पसंद आया। आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन है वो भी दबा दिएगा ताकि नई कंपेरिजन की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।